दोस्तों वैसे तो आप GUM है किसी के पैयार में फिम एक्ट्रेश आईशा सिंग के बारे में काफी कुछ जानते होंगे लिगिन किया आप इनके सीरियल का रील प्यार और रील लाइफ प्यार के बारे में जानते हैं जिन दोनों के साथ इनकी जबदस बॉंडिंग हैं नई ज आईशा सिंग का जन 19 जून 1993 को महराश्रा की मुंबई में हुआ था जिसके चलते इन्होंने अपनी पड़ाई हैं से कंप्लीट की है अगर बात करें इनके एक्टिंग करियर की दो बता दे इन्होंने अपने एक्टिंग करियर की शुरुआ साल 2016 में जिंदगी अभी बाकी है मेरे घोष्ट सीरियल से की थी जिसमें इनके एक्टिंग को दर्शकों द्वारा काफी जदा पसंद किया गया था जिसके बाद इनने डोली अर्मानों की जैसे सीरियल में काम करने का मौका मिला आथ ही आपको बता दे कि इन दिनों एक्टिंग की मुख्य भूमे का निभा रही है और साथ ही अपनी एक्टिंग के कारण दर्शकों का खूब दिल भी जीत रही है लेकिन वहीं अगर बात करें आईशा सिंग की रील लाइफ और रियल लाइफ प्यार के बारे में तो मैं आपको बता दू कि इन दिनों सीरियल गुम है किसी के प्यार में ये एक्टर नील भट के साथ स्क्रीन शेयर कर रही है इसी वज़े से नील भट इनके ओन स्क्रीन प्यार है जिसके साथ सीरियल में इनकी जबदस केमिस्ट्री देखने को मिलती है नील भट के साथ इनकी केमिस्ट्री ने लोगों का खूब दिल जीता है जहां सीरियल के शुरुास से ही सही और विराट के बीच में प्यार और नोगजोख वाला रिस्ता दिखाया गया है। इनकी कैमिस्ट्री इतनी ज़्याद अच्छी है कि लोग इनकी तारिफ करने पर मजबूर हो जाते हैं। फिलाल इन दिनों इन दोनों के बीच में टकरा नजर आ रही है। लेकिन इसके बावजूब भी इन दोनों की जोड़ी टीवी स्क्रिन पर सूपर हिट नजर आती है। सीरियल वाले प्यार के बाद अगर बात करें इनकी रियल लाइफ प्यार के बारे में तो वो और कोई नेबल की इशान राजे सिंग है। आपको बता दे कि इशान राजे सिंग सीरियल गुम है किसी के प्यार में के प्रडियूसर के बेटे हैं। बता दे कि इशान और आईशा की जोड़ी एकदम पर्फेक्ट लगती हैं। जा दोनों एक दूसरे के साथ काफी जादा मस्ती करते वे नजर आते रहते हैं। और साथ ही आपको बता दे कि आईशा की तरह उनके बॉइफरेंड भी दिखने में एकदम पर्फेक्ट है। तभी फैंस को भी इन दोनों की जोड़ी खूब अच्छी लगती है। फैंस आईशा सिंग और उनके बॉइफरेंड इशान की जम कर तारिफ करते हैं। साथ ही आपको बता दे कि इनके परसनलिटी के चर्चे हर जगा है जो कि अपने हर एक ड्रेसिंग सेंस में काफी जादा अच्छे लगते हैं। तो दोस्तो आप हमें कमेंट में जरूर बताएं कि आपको आईशा सिंग की जोड़ी किस के साथ जाद अच्छी लगती है। नील बर्ट या फिर इशान राजे सिंग के साथ। अगर आप नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजी।